असलाम लेकुम फ्रेंज वेलकम बैक टू मैं चैनल आज में आपके लेकर आई हूँ चिकन पास्ता की रेसिपी डेसी स्टाइल में इस्पाइसी ट्रीट जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है एक बार ही रेसिपी आप जरूर ट्राइ कीजेगा बहुत ही मज़े का बनता है एक शिमला मिर्च को हमने बारिक स्लाइसे में कट किया है लंबे लंबे पीसेज में एक बड़ा टमाटर लिया है उसे भी हमने बड़े-बड़े पीसेज में कट किया है साथ से आठ लैसुन की क्लॉव्स लेंगे उसे भी बारिक पीसेज में कट कर लिया है दो हरी में एक लीटर पानी गरम करेंगे उसके अंदर एक टेबल स्पून और डालेंगे और एक टी स्पून नमक डालेंगे और इसे अच्छे से बॉयल कर लेंगे पानी में एक बॉयल आ जाने के बाद हम पास्ता इसके अंदर डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला और इसमें chopped garlic एड़ कर देंगे इसके हलकी brown हो जाने के बाद में हम इसके अंदर हरी मिर्ची एड़ कर देंगे और इसे saute करेंगे कुछ second saute करने के बाद हम इसके अंदर प्याज एड़ कर देंगे प्याज को हमें translucent ही रखना है ज्यादा brown नहीं करना है तक यह आप देख सकते हैं प्याज अब translucent हो गई है तो अब हम इसके अंदर शिम्ला मिर्च और टमाटा डाल देंगे इसको कुछ seconds के लिए saute करने के बाद में हम इसके अंदर चिकन एड़ कर देंगे चिकन हमने इसके अंदर एड़ कर दिया है अब इसे तब तक fry करेंगे जब तक इसका हलका सा कलर चेंज नहीं हो जाता है चिकन फ्राइ होता है आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और इंस्टा हैंडल स्क्रीन पर मैंशन है बस कुछ ही सेक्टिंस लगेंगे फ्लीज फॉलो कीजिए जैसा कि आप देख सकते हैं चिकन को हमने फ्राइ कर लिया है और इसका हलका सा कलर भी चेंज हो गया है तो अब हम इसके अंदर एक टीबल स्पून अद्रक लैस्टून का पेस्ट टाल देंगे और इसे अच्छे से मिलाकर दो मिनट के लिए सौती करेंगे जब तक अद्रक लैस्टून की कच्छी स्मेल इसमें से नहीं चली जाती अद्रक लैस्टून के साथ चिकन को हमने अच्छे से भून लिया है अब इसमें से कच्छी महग भी चली गई है तो हम इसके अंदर पाउडर मसाले आड़ कर देंगे हमने यहाँ पर 1.5 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर डाला है और 1.4 टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते है 1.4 टेबल स्पून काली मिर्च कुटी हुई इसके अंदर डालेंगे अभी मसालों को मिलाते हुए हम इसे 1-2 मिनिट के लिए अच्छे से पकाएंगे ताकि जो यह मसाला है वो चिकन के साथ अच्छे से मिल जाए अब हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे और चिकन को गलने के लिए रख देंगे हम इसे ढख कर पकाएंगे लो फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक चिकन अच्छे से नहीं कल जाता पास्ता बॉइल हो चुका है अब हम इसे स्ट्रेन कर लेते हैं स्ट्रेन करने के बाद आप इसके उपर थोड़ा सा थंडा पानी डाल देजिए उससे यह आपस में चिपकेगा नहीं अब यहाँ चिकन भी अच्छे से गल चुका है तो अब हम इसके अंदर एक टेबल स्पून टमीटो सॉस एड़ कर देंगे और इससे अच्छे से मिला लेंगे अब यहाँ फ्लेवर के लिए एक टेबल स्पून ओरिगेनो इसमें एड़ कर देंगे अगर आपके पास अविलिबल नहीं है तो आप यह स्टैब स्किप कर सकते हैं अब हमारा चिकन मसाला बनकर बिल्कुल रैडी है तो हम इसके अंदर पास्ता डाल देंगे और इसे मसाले के साथ में अच्छे से मिला लेंगे उसके बाद इसे दो मिनिट के लिए लो फ्लेम पर ढखकर रख देंगे जिससे इसके सारे फ्लेवर्स और मसाले अच्छे से पास्ता के अंदर मिल जाए और यह बहुत ही अच्छा बनकर तियार हो दो मिनिट के बाद गे इसकी फ्लेम को बन कर दीजिए and it is ready to serve चिकन पास्ता की यह रेसिपी इंडियन फ्लेवर्स के साथ में बहुत ही यमी लगती है कभी आपके पास डिनर बनाने के लिए कम टाइम है तो आप यह रेसिपी जट पर त्यार कर सकते हैं आपके बच्चों को यह रेसिपी बहुत पसंद आएगी अगर आप कोई रेसिपी पसंद आती है तो आप इसके रिव्यूस हमारे साथ शेयर करना ना भूले और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू